ओम शांति। आज तारीख है 26 जुलाई 2024। अभी सुनेंगे आज के प्यारे प्यारे मीठे मीठे शिव बाबा के महावाक्य। मीठे बच्चे, यह अनादि ड्रामा फिरता ही रहता है, टिक टिक होती रहती है। इसमें एक का पार्ट न मिले दूसरे से, इसे यथार्थ समझकर सदा हर्षित रहना है। प्रश्न, किस युक्ति से तुम सिद्ध कर बता सकते हो कि भगवान आ चुका है? उत्तर, किसी को सीधा नहीं कहना कि भगवान आया हुआ है। ऐसा कहेंगे तो लोग हंसी उड़ाएंगे, टीका करेंगे, क्योंकि आजकल अपने को भगवान कहलाने वाले बहुत ही है। इसलिए तुम युक्ति से पहले दो बाप का परिचय दो। एक हद का बाप, दूसरा बेहद का बाप। हद के बाप से हद का वर्षा मिलता है। अब बेहद का बाप बेहद का वर्षा देते हैं तो समझ जाएंगे। ओम शांति। रूहानी बाप बैठ रूहानी बच्चों को समझाते हैं। सृष्टि तो यही है, बाप को भी यहाँ आना पड़ता है समझाने के लिए। मूल वतन में तो नहीं समझाया जाता है, स्थूल वतन में ही समझाया जाता है। बाप जानते हैं बच्चे सब पतित है, कोई काम के नहीं रहे। इस दुनिया में दुख ही दुख है। बाप ने समझाया है, अभी तुम विषय सागर में पड़े हो। असल में तुम क्षीर सागर में थे, विष्णुपुरी में क्षीर सागर कहा जाता है। अब क्षीर का सागर तो यहाँ मिल न सके तो तालाब बना दिया है। वहाँ तो कहते दूध की नदियाँ बहती थी, गाय भी वही वहाँ की फर्स्ट क्लास नामी ग्रामी है। यहाँ तो मनुष्य भी बीमार हो पड़ते हैं, वहाँ तो गाय भी कभी बीमार नहीं पड़ती है, फर्स्ट क्लास होती है। जानवर आदि कोई बीमार नहीं होते हैं। यहाँ और वहाँ में बहुत फर्क है। यह बाप ही यह बाप ही आकर बताते हैं, दुनिया में दूसरा कोई जानता नहीं है। तुम जानते हो यह पुरुषोत्तम संगम युग है। जबकि बाप आते सबको वापस ले जाते हैं। बाप कहते हैं मैं जो भी बाप कहते हैं जो भी बच्चे कोई अल्लाह को, कोई गॉड को, कोई भगवान को पुकारते हैं, मेरे नाम तो बहुत रख दिए हैं। अच्छा बुरा जो आया सो नाम रख देते हैं। अब तुम बच्चे जानते हो बाबा आया हुआ है, दुनिया तो यह समझ न सके। समझेंगे वही जिन्होंने पाँच हजार वर्ष पहले समझा है। इसलिए गायन है, कोटों में कोई, कोई में भी कोई। मैं जो हूँ जैसा हूँ, बच्चों को क्या सिखाता हूँ वह तो तुम बच्चे ही जानते हो, और कोई समझ न सके यह भी तुम जानते हो। हम कोई साकार से नहीं पढ़ते हैं, निराकार पढ़ाते हैं। मनुष्य जरूर मुंझेंगे, निराकार तो ऊपर में रहते हैं, वह कैसे पढ़ाएंगे? तुम निराकार आत्मा भी ऊपर में रहती हो, फिर इस तख्त पर आती हो। यह तख्त विनाशी है, आत्मा तो अकाल है, वह कभी मृत्यु को नहीं पाती है।
शरीर मृत्यु को पाता है। यह है चैतन्य तख्त। अमृतसर में भी अकाल तख्त है ना, वह तख्त है लकड़ी का, उन बेचारों को पता नहीं है। अकाल को आत्मा जिसको कभी काल नहीं खाता है। अकाल मूर्त आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है। उनको भी रथ तो चाहिए ना। निराकार बाप को भी जरूर रथ चाहिए। मनुष्य का मनुष्य का क्योंकि बाप है ज्ञान का सागर, ज्ञानेश्वर। अब ज्ञानेश्वर नाम तो बहुतों के हैं, अपने को ईश्वर समझते हैं ना, सुनाते हैं भक्ति के शास्त्रों की बातें, नाम रखाते हैं ज्ञानेश्वर, अर्थात ज्ञान देने वाला ईश्वर। वह तो ज्ञान सागर चाहिए, उनको ही गॉड फादर कहा जाता है। या तो ढेर भगवान हो गए हैं। जब बहुत ग्लानि हो जाती है, बहुत गरीब हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं, तब <clears throat> तब ही बाप आते हैं। बाप को कहा जाता है गरीब निवाज। आखिरी वह दिन आता है जो गरीब निवाज बाप आते हैं। बच्चे भी जानते हैं बाप आकर स्वर्ग की स्थापना करते हैं। वह तो अथाह धन होता है, पैसे कभी गिने नहीं जाते। या हिसाब निकालते हैं, इतने अरब खर्च, इतने अरब खरब खर्चा हुआ, वहाँ यह नाम ही नहीं है, अथाह धन रहता है। अभी तुम बच्चों को मालूम पड़ा है बाबा आया हुआ है हमको अपने घर ले जाने के लिए। बच्चों को अपना घर भूल गया, भक्ति मार्ग के धक्के खाते रहते हैं। इसको कहा जाता है रात। भगवान को ढूंढते ही रहते हैं, परंतु भगवान कोई को मिलता नहीं है। अभी भगवान आया हुआ है, वह भी तुम बच्चे जानते हो। निश्चय भी है, ऐसे नहीं सबका पक्का निश्चय है। कोई न कोई समय माया भुला देती है। तब बाप कहते हैं, आश्चर्यवंत मेरे को देखंती, मेरा बनंती, औरों को सुनावंती। अहो माया तुम कितनी जबरदस्त हो जो फिर भी भागंती करा देती हो। भागंती तो ढेर होते हैं, फारकती देवंती हो जाते हैं। फिर वह कहाँ जाकर जन्म लेंगे? बहुत हल्का जन्म पाएंगे, इम्तिहान में नापास हो पड़ते हैं। यह है मनुष्य से देवता बनने का इम्तिहान। बाप ऐसे तो नहीं कहेंगे कि सब नारायण बनेंगे, नहीं, जो अच्छा पुरुषार्थ करेंगे वे पद भी अच्छा पाएंगे। बाप समझ जाते हैं कौन अच्छे पुरुषार्थी है, जो औरों को भी मनुष्य से देवता बनाने का पुरुषार्थ कराते हैं, अर्थात बाप की पहचान देते हैं। आजकल अपोजिशन में कितने मनुष्य अपने को ही भगवान कहते रहते हैं, तुमको अबलाए समझते हैं। अब उनको कैसे समझाए कि भगवान आया हुआ है? सीधा किसको कहेंगे भगवान आया है तो ऐसे कभी मानेंगे नहीं। इसलिए समझाने की भी युक्ति चाहिए। ऐसे कभी किसी को कहना नहीं चाहिए कि भगवान आया हुआ है। उनको समझाना है तुम्हारे में तुम्हारे दो बाप है, एक है पारलौकिक बेहद का बाप, दूसरा होता है लौकिक हद का बाप। अच्छी रीति परिचय देना चाहिए जो समझे कि यह ठीक कहते हैं। बेहद के बाप से वर्षा कैसे मिलता है ये कोई नहीं जानते हैं। वर्षा मिलता ही है बाप से, और कोई भी ऐसे कह नहीं सकेंगे कि मनुष्य को दो बाप होते हैं। तुम सिद्ध कर बतलाते हो हद के लौकिक बाप से हद का वर्षा और पारलौकिक बेहद के बाप से बेहद अर्थात नई दुनिया का वर्षा मिलता है। नई दुनिया है स्वर्ग, सो तो जब बाप आए तब ही आकर देवे। वह बाप है ही नई सृष्टि का रचने वाला। बाप तुम, बाकी तुम सिर्फ कहेंगे भगवान आया हुआ है तो कभी मानेंगे नहीं और ही टीका करेंगे, सुनेंगे ही नहीं। सतयुग में तो समझाना नहीं होता है, समझाना तब पड़ता है जब बाप आकर शिक्षा देते हैं। सुख में सिमरन कोई नहीं करते हैं, दुख में सब करते हैं। तो उस पारलौकिक बाप को ही कहा जाता है दुख हरता सुख करता। दुख से लिबरेट कर गाइड बन फिर ले जाते हैं अपने घर स्वीट होम। उनको कहेंगे स्वीट साइलेंस होम। वहाँ हम कैसे जाएंगे यह कोई भी नहीं जानते हैं। न रचता न रचना के आदि मध्य अंतों को जानते हैं। तुम जानते हो हमको बाबा निर्वाण धाम ले जाने के लिए आया है, ले जाने के लिए आया हुआ है। सब आत्माओं को ले जाएंगे, एक को भी छोड़ेंगे नहीं है। वह है आत्माओं का घर, यह शरीर का घर। तो पहले पहले बाप का परिचय देना चाहिए। वह निराकार बाप है, उनको परमपिता भी कहा जाता है। परमपिता अक्षर राइट है और मीठा है। श्री भगवान ईश्वर कहने से भगवान ईश्वर कहने से वर्षे की खुशबू नहीं आती है। तुम परमपिता को याद करते हो तो वर्षा मिलता है। बाप है ना, यह भी बच्चों को समझाया है। सतयुग है सुखधाम, स्वर्ग को शांतिधाम नहीं कहेंगे। शांतिधाम जहाँ आत्माएं रहती है, ये बिल्कुल पक्का करा लो। बाप कहते हैं बच्चे तुमको यह वेद शास्त्र आदि पढ़ने से कुछ भी प्राप्ति नहीं होती है। शास्त्र पढ़ते ही है भगवान को पाने के लिए। और भगवान कहते हैं मैं किसी को भी शास्त्र पढ़ने से नहीं मिलता हूँ, मुझे यह बुलाते ही है कि आकर इस पतित दुनिया को पावन बनाओ। ये बातें कोई समझते नहीं है। पत्थर बुद्धि है ना, स्कूल में बच्चे नहीं पढ़ते हैं तो कहते हैं ना कि तुम तो पत्थर बुद्धि हो। सतयुग में ऐसे नहीं कहेंगे। पारस बुद्धि बनाने वाला है ही परमपिता बेहद का बाप। इस समय तुम्हारी बुद्धि है पारस, क्योंकि तुम बाप के साथ हो। फिर सतयुग में एक जन्म में ही इतना सारा, एक जन्म में ही भी इतना जरा फर्क, फिर सतयुग में एक जन्म में भी इतना जरा फर्क जरूर पड़ता है। 1250 वर्ष में दो कला कम होती है। सेकंड बाय सेकंड 1250 वर्ष में कला कम होती जाती है। तुम्हारा जीवन इस समय एकदम परफेक्ट बनता है, जबकि तुम बाप मिसल ज्ञान का सागर, सुख शांति का सागर बनते हो। सब वर्षा ले लेते हो। बाप आते ही है वर्षा लेने। पहले पहले तुम शांति धाम में जाते हो, फिर सुखधाम में जाते हो। शांति धाम में तो है ही शांति, फिर सुखधाम में जाते हो, वह अशांति की जरा भी बात नहीं है। फिर नीचे उतरना होता है। मिनट बाय मिनट तुम्हारी उतराई होती है। नई दुनिया से पुरानी होती जाती है। तब बाबा ने कहा था हिसाब निकालो, पाँच हजार वर्ष में इतने मास इतने घंटे। तो मनुष्य।
वंडर खाएंगे। यह हिसाब तो पूरा बताया है, एक्यूरेट हिसाब लिखना चाहिए, इसमें जरा भी फर्क नहीं पड़ सकता है। मिनट बाय मिनट टिक टिक होती रहती है, सारा रील रिपीट होता है, फिरता फिरता फिर रोल हो जाता है, वही रिपीट होगा। यह ह्यूज रोल बड़ा वंडरफुल है, इनका माप आदि नहीं कर सकते हैं। सारे दुनिया का जो पार्ट चलता है, टिक टिक होती रहती है, सेकंड न मिले दूसरे से, यह चक्र फिरता ही रहता है। वह होता है हद का ड्रामा, यह है बेहद का ड्रामा। आगे तुम कुछ भी नहीं जानते थे कि यह अविनाशी ड्रामा है, बनी बनाई बन रही है, जो होना है वही होता है, नई बात नहीं है। अनेक बार सेकंड बाय सेकंड यह ड्रामा रिपीट होता आया है और कोई यह बातें समझा न सके। पहले पहले तो बाप का परिचय देना है, बेहद का बाप बेहद का वर्षा देते हैं, उनका एक ही नाम है शिव। बाप कहते हैं मैं आता ही तब हूँ जब अति धर्म ग्लानि होती है। इसको कहा जाता है घोर कलयुग, या बहुत दुख है। कई कई है जो कहते हैं ऐसे घोर कलयुग में पवित्र कैसे रह सकते हैं, परंतु उन्हों को यह पता ही नहीं कि पावन बनाने वाला कौन है। बाप ही संगम पर आकर पतित बाप ही संगम पर आकर पवित्र दुनिया स्थापन करते हैं। वहाँ स्त्री पुरुष दोनों पवित्र रहते हैं या दोनों अपवित्र है। यह है ही अपवित्र दुनिया, वह है पवित्र दुनिया, स्वर्ग हेवन। यह है दोजख नर्क हेल। तुम बच्चे समझ गए हो नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार। समझाने में भी मेहनत है। गरीब झट समझ जाते हैं। दिन प्रतिदिन वृद्धि होती जाती है। फिर मकान भी इतना बड़ा चाहिए, इतने बच्चे आएंगे, क्योंकि बाप तो बाप तो अब कहा जाएगा नहीं। आगे तो बिगर कोई के कहे भी बाबा आप ही चले जाते थे। अभी तो बच्चे यहाँ आते रहेंगे, ठंडी में भी आना पड़े, प्रोग्राम बनाना पड़ेगा, फलाने फलाने समय पर आओ, फिर भीड़ नहीं होगी। सभी इकट्ठे एक ही समय तो आ न सके। बच्चे वृद्धि को पाते रहेंगे। या छोटे छोटे मकान बच्चे बनाते हैं, वहाँ तो ढेर महल बनेंगे। यह तो तुम बच्चे जानते हो, पैसे सब मिट्टी में मिल जाएंगे। बहुत ऐसे करते जो खड्डे खोदकर भी अंदर रख देते हैं, फिर या तो चोर ले जाते हैं या फिर खड्डों में ही अंदर रह जाते हैं। फिर खेती खोदने समय धन निकल आता है। अब विनाश होगा, सब दब जाएगा, फिर वहाँ सब कुछ नया मिलेगा। बहुत ऐसे राजाओं के किले हैं जहाँ बहुत सामान दबा हुआ है, बड़े बड़े हीरे भी निकल आते हैं, तो हजारों लाखों की आमदनी हो जाती है। ऐसे नहीं कि तुम स्वर्ग में खोद कर ऐसे कोई हीरे आदि निकालेंगे, नहीं, वहाँ तो हर चीज़ की खानी आदि सब सब नई भरपूर हो जाएगी। या कलराटी जमीन है तो ताकत ही नहीं है, बीज जो बोते उनमें दम नहीं रहा है, कीचड़ पट्टी अशुद्ध चीज़ें डाल देते हैं, वहाँ तो शुद्ध चीज़ का कोई नाम नहीं।
वहाँ तो अशुद्ध चीज का कोई नाम नहीं होता है। एवरीथिंग is new. स्वर्ग का साक्षात्कार भी बच्चियां करके आती है। वहाँ की ब्यूटी ही नेचुरल है। अभी तुम बच्चे उस दुनिया में जाने का पुरुषार्थ कर रहे हो। अच्छा, मीठे मीठे सिखिलदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते बाबा नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार, इस समय ही बाप समान परफेक्ट बन पूरा वर्षा लेना है। बाप की सब शिक्षाओं को स्वयं में धारण कर उनके समान ज्ञान का सागर, शांति का, सुख का सागर बनना है। बुद्धि को पारस बनाने के लिए पढ़ाई पर पूरा पूरा ध्यान देना है। निश्चय बुद्धि बन मनुष्य से देवता बनने का इम्तिहान पास करना है। वरदान, निश्चित विजय के नशे में रह बाप की पदम गुना मदद प्राप्त करने वाले मायाजीत भव। बाप की पदम गुना मदद के पात्र बच्चे माया के वार को चैलेंज करते हैं कि आपका काम है आना और हमारा काम है विजय प्राप्त करना। वे माया के शेर रूप को चींटी समझते हैं, क्योंकि जानते हैं कि यह माया का राज्य अब समाप्त होना है। हम अनेक बार के विजय आत्माओं की विजय सौ प्रतिशत निश्चित है। ये निश्चित ये निश्चित का नशा बाप की पदमगुना मदद का अधिकार प्राप्त कराता है। इस नशे से सहज ही मायाजीत बन जाते हो। स्लोगन है, संकल्प शक्ति को जमा कर सौ प्रति व विश्व प्रति इसका प्रयोग करो। संकल्प शक्ति को जमा कर सौ प्रति व विश्व प्रति इसका प्रयोग करो। अच्छा, ओम शांति।